हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों। Kaushalendra Singh एजुकेशनल एरा में आप सबका बहुत बहुत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। आज का जो मेरा विषय है वो हिंदी है। जो मेरा उप विषय है वो गद्य है। यहाँ पर जैसा दिनांक देख रहे हैं तो ये प्रैक्टिस टीचिंग के ड्यूरेशन जो भी आपका दिनांक होगा उसको मेंशन करेंगे। विद्यालय का नाम, जहाँ जिस विद्यालय में आप प्रैक्टिस टीचिंग कर रहे होंगे उस विद्यालय का नाम यहाँ पर मेंशन करेंगे। सबसे बड़ी बात है कि जो हिंदी लेसन प्लानिंग है वो डिफरेंट होती है, खासकर और विषयों के अपेक्षा। जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर कि यहाँ पर ईदगाह को पढ़ाने से के लिए कुछ समान उद्देश्य रखे गए हैं, अर्थात कुछ टास्क रखे गए हैं, ऐसा समझा जाता है कि बच्चा ये कर सकेगा। तो जो सबसे पहला समान उद्देश्य मेरा ये होगा कि खासकर बच्चों में हिंदी विषय के प्रति रुचि जागृत करना। दूसरा क्या होगा कि बच्चों में कल्पना शक्ति का अवसर प्रदान करना। जो हमारा तीसरा समान उद्देश्य होगा वो है कि बच्चों को धारा प्रवाह, गति तथा शुद्ध उच्चारण के साथ कहानी पढ़ना सिखाना। चौथा होगा बच्चों में कहानी के माध्यम से उनका मानसिक विकास करना। पांचवा है बच्चों के शब्दकोशों में वृद्धि करना। मैं शुरू से ही आप सबको बता रहा हूं कि ये जो लेसन प्लानिंग होती है ये कक्षा में जाने से पूर्व की तैयारी है कि हम कक्षा में जाकर क्या-क्या पढ़ाएंगे या क्या किन-किन चीज़ों की मेरी पूर्ति हो पाएगी। तो ये क्या है, एक ये आधिकारिक रूप से, विधिक रूप से जो तैयारी है इसे ही हम लेसन प्लानिंग कहते हैं। सामान्य उद्देश्यों की पूर्ति के बाद आता है विशिष्ट उद्देश्य। तो और ये जो लेसन प्लानिंग है ये हर्बर्ट के ऊपर बेस्ड है, हर्बर्ट लेसन प्लानिंग के ऊपर आधारित है। क्योंकि जहां कहीं पर भी, जब मैं बार बार इसलिए बता रहा हूं कि बहुत से लोगों को लेसन प्लानिंग करने के बाद भी, बीएड करने के बाद भी पता नहीं रहता है कि ये लेसन प्लानिंग किसके ऊपर बेस्ड है। तो ये जिसमें सामान्य और विशेष उद्देश्य दोनों दिए हों, वह जो लेसन प्लानिंग है वह जो है हर्बर्ट के ऊपर बेस्ड होती है। तो यहाँ जो सबसे पहला ज्ञानात्मक उद्देश्य है उसमें क्या क्या पूर्ति हो सकेगी। तो इस कहानी के माध्यम से बच्चे हमीद के प्रति दादी के वात्सल्य को और दादी के प्रति हमीद के प्रगाढ़ प्रेम की जानकारी प्राप्त करेंगे। उसके बाद बोधात्मक उद्देश्य क्या होगा या किन किन बोधात्मक उद्देश्य की पूर्ति होगी। तो इस कहानी के माध्यम से बच्चों के अंदर इस इस प्रकार का भाव उत्पन्न होगा कि वह अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करने लगेंगे तथा उन्हें सच्चे दिल से प्रेम करेंगे। तो और ये क्या है, बोधात्मक जो उद्देश्य है उसकी पूर्ति हो गई। अब ये शिक्षण विधि बहुत से विद्यालयों में शिक्षण विधि लिखाई जाती है, कहीं नहीं लिखाई जाती है। ये आपकी इच्छा के ऊपर है, अगर आप शिक्षा विधि लिखना चाहते हैं तो लिखेंगे। तो अगर जैसे प्रश्नोत्तर विधि है, व्याख्यान विधि, सहायक सामग्री क्या होगा कि किसी मेले का चित्र जिसमें बहुत से खिलौने, मिठाइयाँ बिक रही हों तथा झूला, सर्कस आदि हो। उसके बाद आता है पूर्व ज्ञान कि बच्चे अपने देश के प्रमुख त्योहारों की सामान्य जानकारियां रखते हैं।
पूर्व ज्ञान के बाद जैसा आप सभी को पता है कि प्रस्तावना प्रश्न आता है, जिसके द्वारा हम छात्र छात्राओं को प्रकरण से जोड़ते हैं और उससे संबंधित प्रश्न पूछते हैं। तो जैसे सबसे पहला प्रश्न इसमें है कि हाँ तुम्हारे देश का क्या नाम है? तो यहाँ पर छात्र आंसर देगा कि हमारे देश का नाम भारत है। दूसरा क्वेश्चन पूछा हमने कि भारत में मुख्यतः कौन कौन से धर्मों के लोग रहते हैं? तो छात्र आंसर देगा कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध धर्म आदि के लोग भारत देश में रहते हैं। उसके अलावा फिर कहा जाएगा मुस्लिम धर्म के प्रमुख त्योहारों को बताइए। तो बच्चा आंसर बोलेगा कि ईद, बकरीद, मुहर्रम इत्यादि। ठीक है, उसके बाद आता है फिर कि ईद की नमाज़ जिस जगह पढ़ी जाती है उस स्थान को क्या कहते हैं? तो बच्चा क्या होगा, अब नहीं बता पाएगा क्योंकि क्लास सिक्स सेवन एट्थ की बात है तो वो नहीं बता पाएगा। तो ये क्या होगा, ये समस्यात्मक प्रश्न होगा। तब जो है, तब स्टेटमेंट ऑफ the M होगा, तो कहा जाएगा उद्देश्य। प्रस्तावना प्रश्नों को पूछने के बाद फिर आता है उद्देश्य कथन। तो उद्देश्य कथन क्या होगा, जब समस्यात्मक प्रश्न बच्चा नहीं बता पाएगा तो क्या कहेंगे कि बच्चों आज हम लोग सुप्रसिद्ध लेखक मुंशी प्रेमचंद की कहानी ईदगाह का रसास्वादन करेंगे। अब यहाँ पर प्रेजेंटेशन आता है, प्रस्तुतिकरण जाता है, जैसा आप सब जानते हैं। यहाँ पर यह भी देखना होगा कि मेरा जो चैप्टर है अर्थात जो मेरा पाठ है वो कितना बड़ा है, वो एक अनुवृत्ति में पूरा होगा कि दो अनुवृत्ति में पूरा होगा, अर्थात प्रथम सोपान द्वितीय सोपान। तो यहाँ पर क्या है, जैसे आप देख रहे हैं प्रस्तुतिकरण की रमजान के पूरे डॉट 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 यहाँ पर डैश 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 देखिए आलोचनाएँ करते हैं। तो ये क्या है, इसका मतलब ये चैप्टर, ये जो आ, हमारा जो है पैरा, ये आज हम इसके बारे में बच्चों को पढ़ाएँगे। तो शिक्षण बिंदु है, तो शिक्षण बिंदु में क्या होगा, सबसे पहले आदर्श वाचन। आदर्श वाचन कौन करेगा, जो प्यूपल टीचर है, अर्थात टीचिंग जो कर रहा होगा, प्रैक्टिस टीचिंग। तो यहाँ छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका उचित हाव भाव तथा शुद्ध उच्चारण का ध्यान रखकर आदर्श वाचन करेंगी और छात्र क्रिया होंगी, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। फिर क्या होगा कि अनुकरण वाचन, कि छात्राध्यापक या छात्राध्यापक किसी एक छात्र को दोहे पढ़ने को कहेगी, तो छात्र क्या करे, दोहे या जो भी हमारा पैरा है उसको पढ़ने को कहेगी और छात्र पाठ का क्या करेंगे, अनुकरण वाचन करेंगे। अनुकरण वाचन के बाद आता है उच्चारण संशोधन, अर्थात छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका के द्वारा पाठ के अशुद्ध शब्दों का शुद्ध उच्चारण कराएगी और छात्र भी जो पैरा है या दोहे है उसका शुद्ध उच्चारण करेंगे। काठिन्य निवारण, यहाँ पर फ्लैश कार्ड का इस्तेमाल किया जा सकता है कि फ्लैश कार्ड जो है दस बारह जो भी मेरे कठिन शब्द हैं उनका बना लें और बच्चों को कठिन शब्दों को दिखाएँ, उसके पीछे बैक साइड में क्या करें, जो उसके शब्द हैं उनको दिखाया जाए। तो इसके द्वारा क्या होगा, छात्राध्यापक पाठ के कठिन शब्दों का उच्चारण करेगी तथा छात्रों से उच्चारण करने को कहेगी, छात्र भी कठिन शब्दों का उच्चारण करेंगे और उनका अर्थ भी बताने का पूरा काम करेगी। अब क्या है, जैसे यहाँ पर बोध प्रश्न लिखा है, तो बोध प्रश्न क्या होगा कि बच्चों को क्या क्या अंडरस्टैंडिंग हुई। तो सबसे पहले क्या है, मेले में कौन कौन सी दुकानें लगी थी, ये बच्चे से हम आंसर करेंगे, क्वेश्चन करेंगे।
बच्चे से दूसरा मैंने बोध प्रश्न किया कि हामिद ने मेले में क्या खरीदा, तो बच्चा आंसर देगा। तीसरा पूछेंगे कि हामिद के मित्रों ने हामिद का उपहास क्यों किया, तो ये भी हम इसका आंसर बच्चों से लेंगे कि जो भी इन्हें पढ़ाया। अब बात आती है कि श्यामपट्ट कार्य, तो श्यामपट्ट कार्य जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर दिनांक पड़ा हुआ, जो भी आपकी दिनांक हो वो डालेंगे। विषय, उप विषय, प्रकरण और कक्षा, कलांश, समयावधि, जो भी 45 मिनट आइडियल टाइमिंग होती है वो डालेंगे। और यहाँ पर क्या है कि हामिद ने मेले में क्या खरीदा, मेले से क्या खरीदा, ये तो बच्चा आंसर भी लिख सकते हैं, हामिद ने मेले से चिमटा खरीदा। प्रश्न भी फिर पूछेंगे कि हामिद ने चिमटा किसके लिए खरीदा, हामिद ने अपनी दादी के लिए चिमटा खरीदा। तो ये क्या होगा, ये हमारा श्यामपट्ट कार्य होगा। श्यामपट्ट कार्य के बाद जैसा आप सबको पता है कि निरीक्षण, लेखन निरीक्षण कार्य होता है। तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका कक्षा में घूम घूम कर छात्रों की कामयाबियों का निरीक्षण करेगी तथा श्यामपट्ट से काम नोट करने के लिए, कॉपी पर लिखने के लिए बोलेगी, बोलेगा। ठीक, उसके बाद आता है गृह कार्य कि इस कहानी में आपको कौन सी बात अच्छी लगी और क्यों, उसके बारे में लिखकर घर से लाएं। तो ये जो चैप्टर था आज वो ईदगाह था। तो ये जो हिंदी की लेसन प्लानिंग है ये और जो लेसन प्लानिंग होती है उनसे थोड़ा डिफरेंट होती है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा जरूर मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
Only young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever.